नमस्कार, मैं हूं महक शर्मा और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं Haryana के Karnal से, जहां पर इस वक्त हम मौजूद हैं Karnal के करनताल पार्क के पास, जहां पर आप देख सकते हैं सदर बाजार, जो कि करनताल पार्क के बिल्कुल पास लगता है। यहां पर आप देख सकते हैं सदर बाजार में दुकानों के बाहर आज नगर निगम द्वारा कार्रवाई जो है की जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिन दुकानों के बाहर सड़क तक सामान है उन सामानों को उठाया जा रहा है। लगातार इस तरीके से शिकायत भी आ रही थी और मैं आपको बता दूं कि आने जाने वाले लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। अगर मैं चार पहिया वाहन की यानी कि अगर गाड़ियों की बात करूं, पैदल चलने वाले लोगों की बात करूं, ई रिक्शा की बात करूं, तो सभी लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पुलिस टीम भी मौके पर पहुंची हुई है और नगर निगम के अधिकारी भी यहाँ पर पहुंचे हुए, नगर निगम के कार्यकर्ता भी यहाँ पर पहुंचे और आप देख सकते हैं तमाम जो दुकानें हैं उनके ऊपर जो है कार्रवाई की जा रही है। और दुकानदारों ने लगातार इस तरीके से शिकायतें भी आ रही थी कि दुकानदारों ने सड़क सड़क तक जो है अतिक्रमण किया हुआ था, यानी कि अपने जो दुकानों का सामान था वो बाहर तक रखा हुआ था। पार्किंग रोड पर जो है की जाती थी, क्योंकि पार्किंग की कोई जगह दुकानों के आगे नहीं मिलती थी, दुकानों के आगे तक सामान ही सामान होता था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान जो है उठाया जा रहा है, नगर निगम के कर्मचारी हैं जो सामान उठाते हुए नजर आ रहे हैं। पुलिस टीम भी आप देख सकते हैं मौके पर है। और ये आप देख सकते हैं अंदर एक गाड़ी साथ में आई हुई है जिसमें जो है ये सारा का सारा सामान उठाकर रखा जा रहा है। समय नहीं दिया जा रहा हालांकि कि दुकानदारों को कि जो है आप सामान इधर उधर कीजिए, क्योंकि आप देख सकते हैं हालांकि जो नगर निगम के अधिकारी हैं बहुत बार ऐसे पहले भी आते हैं, दुकानदारों को समझाया जाता है, लेकिन आज जो है बड़ी कार्रवाई की जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान उठाकर गाड़ी में जो है चढ़ाया जा रहा है, ट्रांसफर किया जा रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पुलिस टीम भी मौके पर मौजूद है, नगर निगम के अधिकारी भी यहाँ पर मौजूद हैं और बड़ी कार्रवाई यहाँ पर Karnal के सदर बाजार के इलाके में की जा रही है, सदर बाजार में की जा रही है, जो कि करनताल पार्क के बिल्कुल पास में आप ये लाइव तस्वीरें इस वक्त देख पा रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं पुलिस टीम भी मौके पर है, दुकानदार भी मौके पर हैं। और यहां पर आप देख सकते हैं, और कई बार मैं आपको बता दूं कि सदर बाजार के इस इलाके में देखा जाता था, सदर बाजार में देखा जाता था कि लगातार जाम की स्थिति बनी रहती थी। आ, कई बार अगर कोई पार्किंग में यानी कि किसी दुकान के सामने अपनी गाड़ी खड़ा करके चला जाता था तो आधा आधा घंटा तक पीछे वाले लोग परेशान रहते थे, बाकी गाड़ियों वाले लोग परेशान रहते थे। और जब किसी को अपनी कोई बड़ी गाड़ी लेकर निकलना होता था तो वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता था, क्योंकि सड़क तक, आधी आधी सड़क तक जो था दुकानों का सामान हमेशा पड़ा रहता था। लेकिन आज आप देख सकते हैं यहाँ पर पुलिस टीम भी मौके पर पहुंची है, नगर निगम के अधिकारी मौके पर पहुंचे हुए हैं और कर्मचारी जो है नगर निगम के वो लगातार सामान उठाते हुए आपको नजर आ रहे होंगे। आप सभी लोगों से मेरी यही अपील रहेगी कि साथ के साथ इस खबर को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करते रहे। और ये बाकी दुकानदारों के लिए भी एक मैसेज है IBN24 की तरफ से कि अपना जो सामान है वो अपनी दुकान तक ही सीमित रखें, ना कि सड़क तक अपना दुकान जो है दुकानों के बाहर रखें, क्योंकि उससे आमजन को बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है, लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है। और अगर मैं यहाँ की बात करूँ तो लोगों को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा परेशानी हो भी रही थी, जाम की स्थिति बनती थी, कहीं ना कई बार तो एक्सीडेंट की भी स्थिति बन जाती थी, क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा हो जाती थी, सड़क बहुत ज़्यादा छोटी हो जाती थी। अगर इस तरीके से गाड़ियां बीच में ही खड़ी करनी पड़ती थी, किसी को अगर किसी दुकान से सामान भी लेना होता था तो बीच में ही उन्हें अपनी गाड़ी पार्क कर कर जानी पड़ती थी, जिसकी वजह से काफ़ी लंबा जाम लंबे समय तक लगा रहता था। लेकिन आज आप यहाँ पर देख सकते हैं नगर निगम के अधिकारी यहाँ पर मौजूद है, पुलिस टीम भी यहाँ पर मौजूद है। और अब आप देख सकते हैं कि नगर निगम के जो अधिकारी हैं वो सदर बाजार से नोवेल्टी चौक तक पहुंच चुके हैं, नोवेल्टी रोड तक पहुंच चुके हैं। और आप देख सकते हैं वहां पर भी लगातार जो है कार्रवाई की जा रही है, यानी कि जितने भी दुकानदार हैं उनके लिए यहाँ पर एक तरीके से सांकेतिक जो है एक तरीके से कार्रवाई भी है कि जो इस तरीके का सामान है दुकानों का वो दुकान से बाहर ना रखा जाए, और अगर इस तरीके से रखा जाएगा तो चालान भी कटेगा और सामान भी उठाकर लेकर जाया जाएगा। नगर निगम की ये बड़ी कार्रवाई है और यहाँ पर आप देख सकते हैं दुकानदारों को समझाया भी जा रहा है और उनका सामान उठाया भी जा रहा है। आप सभी लोगों से मेरी यही अपील रहेगी कि साथ के साथ इस खबर को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करते रहें। यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ी कार्रवाई जो है आज की गई है नगर निगम के अधिकारियों द्वारा और आप सभी लोगों से मेरी यही अपील रहेगी कि जितना ज़्यादा हो सके इस खबर को शेयर ज़रूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूँ आप सभी के साथ महक शर्मा, Karnal से लाइव, सदर बाजार से लाइव, और इस खबर को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।